Dear students, today we will discuss about activity number 333 of 8th class English language. अब इसमें देखिए ये जो एक्टिविटी है, this activity is about idioms. ये इडियम्स के ऊपर जो है एक्टिविटी है, अलग-अलग जो मुहावरे होते हैं उसके ऊपर ये एक्टिविटी है। तो देखिए पहली एक्टिविटी इसमें ये दी हुई है कि 1 टू 12 डिफरेंट इडियम्स दिए हुए हैं, जैसे a busy body, a chatter box, a couch potato, an early bird, a rolling stone, a guinea pig, a scapegoat, a backseat driver, a wet blanket, a big shot, a daredevil, a nosy Parker. तो ये वर्ड्स दिए हुए हैं, सॉरी ये इडियम्स दिए हुए हैं। अब उसको हमको क्या करना है, ये यहाँ जो ए से लेकर एल तक उसके मीनिंग दिए हुए हैं कि इन इडियम से के क्या मानती है, उसको आपको मैच करना है। जैसे यहाँ दिया हुआ है someone who always wants to know about other people's private lives, यानी ऐसा, ऐसा शख्स जो दूसरों की जो प्राइवेट लाइफ है उनके राज को जानने में लगा हुआ रहता है, जानना चाहता है, तो ऐसे इंसान को क्या कहते हैं, तो उसके ताल्लुक से यहाँ पर कौन सा लफ्ज आएगा वो आपको लिखना है, यानी जोड़ी लगाना है इन शॉर्ट ये कहिए। तो ये जो इडियम्स है ये कहावतें हैं किसके बारे में, लोगों के बारे में, है ना। तो एक्चुअली कहावत क्या होती है कि उसके लफ्जी मानी कुछ और होते हैं लेकिन एक्चुअल मीनिंग कुछ और होते हैं, तो वो आपको फाइंड आउट करना है, है ना। जैसे यहाँ पर दिया हुआ है अ चैटर बॉक्स, चैटर बॉक्स बना है चैट से, चैट यानी बात करना, यानी जो ज़्यादा बात करता है। अब देखिए उसके लिए यहाँ पर कोई ना कोई ऐसा लफ्ज़ आएगा कि जिसका मतलब होता है कि ज़्यादा बात करने वाला, है ना। तो वो हम क्या करेंगे उसके सामने से यहाँ दिया हुआ देखिए, a person who talks a lot specially about things that are unimportant, यानी गैर ज़रूरी बातें करने वाला शख्स जो लगातार बात करते रहता है। तो उस एक्टिविटी आप कैसे हल करेंगे कि ये जो है नंबर 2 वहाँ लिखेंगे आप अ चैटर बॉक्स और उसके सामने लिखेंगे a person who talks a lot specially about things that are unimportant. इस तरीके से आप उसको जोड़ी की शक्ल में लिखिए ताकि आपको समझ में आए। देन नेक्स्ट इज इडियम्स। यहाँ पर हमको क्या करना है कि इडियम्स जो फील कर कर जुमले को कंप्लीट करना है, है ना। सॉरी, यहाँ पर जो क्या करना है आपको कि इसको जो पेयर करना है। You have ants in your pants, I am going at growing things, put yourself in my place, I am in trouble. ये जो सेंटेंसेस दिया हुआ है इसको प्रॉपरली जो है वो मैच करना है दिए हुए सेंटेंसेस से। देन नेक्स्ट इज ये भी उसी से रिलेटेड कंटिन्यू एक्टिविटी, यानी टोटल जो है वो 6 एंड 12, टोटल 12 सेंटेंसेस है और उसके, उस, उसको जो कॉलम बी से आपको मैच करना है। देन नेक्स्ट एक्टिविटी है फूड इडियम्स। पहला जो था वो पीपल इडियम्स था, इडियम्स अबाउट पीपल, ये फूड इडियम्स। जैसे बटर समवन अप का मतलब होता है be extra nice to someone usually for selfish reasons, है ना, यानी कि be extra nice to someone, किसी से बिला वजह जो बहुत ज़्यादा अच्छा रहना, यानी चापलूसी करना, ये मतलब होता है। तो उसके लिए फूड इडियम जो है वो है बटर समवन अप, है ना, चापलूसी करने के मायने में इस्तेमाल होता है। इसी तरह से चीज़ी, चीज़ी ये, ये तमाम जो फूड्स के नाम है, बटर, चीज़ी, कूल, ककुम्बर, ये सब क्या है, ये सब अलग-अलग, अ, फूड आइटम्स के नाम है। तो उससे भी हम, जैसे एक एग्जांपल होती है ना कि अगर किसी की हाइट बहुत ज़्यादा है तो हम कहते हैं कि वो ऊँट जैसा लंबा है, तो यहाँ पर ऊँट से हम किसी इंसान को कंपेयर कर रहे हैं तो वो एनिमल के ज-, एक एग्जांपल देकर कंपेयर कर रहे हैं, तो यहाँ पर हम फूड के ज़रिए जो तो किसी को कंपेयर कर रहे हैं। तो इसको आप अच्छी तरीके से समझिए और अपनी कॉपी पर नोट डाउन भी कीजिए एज इट इज़, है ना, जैसा दिया हुआ है वैसे ही। देन नेक्स्ट एक्टिविटी यहाँ पर ये कि कुछ इडियम्स दिए हुए हैं और उसका यूज़ कैसे किया जाता है वो दिया हुआ है। जैसे act up to misbehave, misbehave यानी, अ, गैर अखला-, अ, मेयारी हरकत करना, गैर अखलाकी हरकत करना, अच्छा बिहेव ना करना। तो उसके लिए जुमले में इस्तेमाल किया गया my son used to act up every day when he was little. तो इस तरीके से यहाँ पर एग्जाम्पल दी हुई है कि एक्ट अप का मतलब था टू मिसबिहेव, बॉटल अप यानी स्टे हिडन, छुपा हुआ रहना, break up, end a relationship, है ना, जैसे हम दोस्ती तोड़ देते हैं तो उसे कहते हैं break up, backup to copy something as, uh, security measure, है ना, बैकअप करना यानी किसी चीज़ को कॉपी करना सिक्योरिटी के लिहाज से। Bull up to get angry very fast, bull up यानी गुस्सा होना। Then bright up to make cheerful happy, bright up यानी खुश होना। तो इन, अ, इडियम्स को जो इस्तेमाल किया गया है और तमाम में देखिए अप लगा हुआ है, तो इसको हम कहते हैं इडियम्स विद अप, यानी ऐसे इडियम्स जिसमें अप इस्तेमाल होता है। तो एक्चुअल इसके लफ्ज़ मीनिंग का कुछ और होते हैं, लेकिन एक्चुअल मीनिंग कुछ और। जैसे यहाँ पर जब देखते, देखते हैं ब्रेक अप, अप का मतलब होता है ऊपर और ब्रेक यानी तोड़ना, लेकिन ब्रेक अप का मतलब यहाँ पर क्या हो रहा है, एंड अ रिलेशनशिप यानी रिश्ता ताल्लुक तोड़ देना। तो इस तरीके से हर एक के अलग अलग मानी होते हैं। तो ये जो इडियम्स है ये कहलाते हैं इडियम्स विद अप। तो इसको भी आप अपने कॉपी में नोट डाउन कीजिए विद, अ, एग्जाम्पल, नीचे जो एग्जाम्पल दी हुई है उसको भी, और उसको समझिए भी। देन नेक्स्ट एक्टिविटी जो है वो पिछली जो जितने भी इडियम्स आए हैं तो उसी को यहाँ पर राइट डाउन करना है, है ना। जैसे Wake up on the wrong side of the bed, a heart to heart. अब ये पिछले अभी जो एक्टिविटी आई इसमें सब ये आए हुए हैं, तो आप उसको देखिए और यहाँ सामने जो राइट डाउन कीजिए, उसके मीनिंग जो है इडियम के मीनिंग राइट डाउन कीजिए, इसके सामने यहाँ पर आपको राइट डाउन करना है। तो ये एक्टिविटी जो थी, this activity is about idioms. Now in the next activity which will be 34, we will discuss, uh, with another topic. Till then, goodbye.